Nokia के ब्रांड न्यू Smartphone भारत के अंदर जल्द ही लॉन्च होने वाला है। सबसे पहले ये चीन के अंदर लॉन्च होगा, बाद में ग्लोबल मार्केट के अंदर जाएगा। फाइनली हमको इंडियन मार्केट में भी जल्द ही देखने के लिए मिल सकता है। यानी कि आज हम बात करने वाले हैं Nokia कंपनी के अपकमिंग Smartphone Nokia X400। ये नाम में तो काफी बड़ा होगा, वैसे इसकी फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस काफी बड़ी बड़ी दी जाने वाली है। 6.9 इंचेस की full HD plus super AMOLED display, infinity curve वाला डिस्प्ले ये Smartphone होने वाला है। और डिस्प्ले की खास बात, अंडर डिस्प्ले सेल्फी स्कैनर के साथ में अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दी जाएगी। अगर आप गेमर हो तो आपके लिए 144 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट मिलने वाली है। अमोलेड डिस्प्ले होने की वजह से आप लोग gaming experience smoother than smoother experience ले सकते हो। अगर आप लोग कंटेंट स्ट्रीमर हो, यानी कि ज्यादा वीडियो देखना पसंद करते हो या फिर वीडियोग्राफी या फोटोग्राफी सबसे ज्यादा यूज करते हो, तो आपके लिए ये Smartphone के अंदर 6000 mAh की बैटरी परफॉर्मेंस दी जाएगी और एक हायर ब्रांड के अंदर 6500 mAh की बैटरी परफॉर्मेंस दी जाएगी। और इसको चार्ज करने के लिए 67 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दी जाएगी। हायर वेरिएंट के अंदर 120 वोल्ट की अल्ट्रा फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दी जा रही है। फ्यूचर में तो काफी ज्यादा तगड़े तगड़े फीचर्स देने वाले Smartphones काफी सारे हैं, पर Nokia की ब्रांडिंग कुछ अलग ही। इनकी Camera क्वालिटी और वीडियोग्राफी सबसे ज्यादा मेरे को पसंद आता है। अगर Camera क्वालिटी की बात करें तो बैक साइड में ट्रिपल रियर Camera सेटअप दी जाने वाली है। 250 मेगापिक्सल्स की प्राइमरी Camera सेंसर होगी, बाकी दो 18 प्लस 8 मेगापिक्सल्स की और दो सेंसर दी जाएगी। फ्रंट सेल्फी में अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर होने वाला है और 48 मेगापिक्सल्स की सेल्फी स्नैपर कहा जा रहा है। और एक लीक्स और रूमर से 18 मेगापिक्सल्स की कहा जा रहा है, पर एग्जैक्टली क्या होगा आने वाले दिनों में हमको जल्द पता चल सकता है। हम लोग बड़े रैम वाले Smartphone परचेस करना काफी ज्यादा पसंद करते हैं क्योंकि वो हमारे दिमाग के अंदर माइंड सेट बैठ चुका है। खैर उसके बारे में और एक बार बात करेंगे, पर रैम वेरिएंट की बात करें तो मेनली ये Smartphone तीन वेरिएंट के साथ मार्केट के अंदर आ सकता है। Six GB RAM, eight GB RAM और एक हायर वेरिएंट होगा twelve GB RAM. Six GB RAM के ऊपर one twenty eight GB internal storage, eight GB RAM के ऊपर two fifty six GB internal storage और एक higher variant twelve GB RAM के ऊपर five hundred twelve GB internal storage हो सकता है। पर तीनों में भी एक्सपांड करने की सुविधा दी जाएगी अप टू 128 जीबी तक। इतना ज्यादा रैम और इंटरनल स्टोरेज क्या आप लोग बाय करना पसंद करते हो या फिर नहीं, कमेंट्स बॉक्स में जरूर बता सकते हो। अभी तक आप लोग इस वीडियो को देख रहे तो एक लाइक तो कर दीजिए। USB type C port, three point five M M audio jack, I R blaster ये Smartphone के अंदर हो सकता है। क्वालकॉम की चिपसेट तो काफी तगड़ा होगा ही, पर इसके अंदर और चार चांद लगा देगा इसके 5G वेरिएंट के Smartphone. ग्राफिक्स में काफी तगड़ा ग्राफिक्स इस बार हमको Nokia के इस वाले फोन में एक्सपीरियंस करने के लिए मिल सकता है। अगर कुछ कमियां लगता है तो ये Smartphone के बारे में आप लोग मेरे को कमेंट्स बॉक्स में बता सकती हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मैं मिलता हूं आपको और एक वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।